मनुष्य की कीमत। लोहे की दुकान में अपने पिता के साथ काम कर रहे एक बालक ने अचानक ही अपने पिता से पूछा, पिताजी, इस दुनिया में मनुष्य की क्या कीमत होती है? पिताजी एक छोटे से बच्चे से ऐसे गंभीर सवाल सुनकर हैरान रह गए। फिर वे बोले, बेटे, एक मनुष्य की कीमत आंकना बहुत मुश्किल है, वो तो अनमोल है। बालक, क्या सभी उतना ही कीमती और महत्वपूर्ण हैं? पिताजी, हाँ बेटे। बालक कुछ समझा नहीं और उसने फिर सवाल किया, तो फिर इस दुनिया में कोई गरीब और कोई अमीर क्यों है? किसी की कम रिस्पेक्ट तो किसी की ज़्यादा क्यों होती है? सवाल सुनकर पिताजी कुछ देर शांत रहे और फिर बालक से स्टोर रूम में पड़ा एक लोहे का रोड लाने को कहा। और रोड लाते ही पिताजी ने पूछा, इसकी क्या कीमत होगी? बालक, दो सौ रुपये। पिताजी, अगर मैं इसके बहुत से छोटे छोटे कील बना दूं तो इसकी क्या कीमत हो जाएगी? बालक कुछ देर सोचकर बोला, तब तो ये और महंगा बिकेगा, लगभग हज़ार रुपये का। पिताजी, अगर मैं इस लोहे से घड़ी के बहुत सारे स्प्रिंग बना दूं तो? बालक कुछ देर तक गणना करता रहा और फिर एकदम से उत्साहित होकर बोला, तब तो इसकी कीमत बहुत ज़्यादा हो जाएगी। फिर पिताजी उसे समझाते हुए बोले, ठीक उसी प्रकार मनुष्य की कीमत इसमें नहीं कि अभी वो क्या है, बल्कि इसमें कि वो अपने आप को क्या बना सकता है। बालक अपने पिता की बात समझ चुका था। दोस्तों, अक्सर हम अपनी सही कीमत आंकने में गलती कर देते हैं। हम अपनी वर्तमान स्थिति को देखकर अपने आप को वैल्यूलेस समझने लगते हैं, लेकिन हमें हमेशा अथाह शक्ति होती है। हमारा जीवन हमेशा संभावना से भरा होता है। हमारे जीवन में कई बार परिस्थितियाँ अच्छी नहीं होती, पर इससे हमारी वैल्यू कम नहीं होती। मनुष्य के रूप में हमारा जन्म इस दुनिया में हुआ है, इसका मतलब है हम बहुत स्पेशल और इम्पोर्टेंट हैं। हमें हमेशा अपने आप को इम्प्रूव करने रहना चाहिए और अपनी सही कीमत प्राप्त करने की दिशा में बढ़ते रहना चाहिए। तो मनुष्य के रूप में हमारा यदि जन्म हुआ है दोस्तों, तो हमें आगे बढ़ता रहना चाहिए। तो दोस्तों, ये इम्पोर्टेंट कहानी थी, इससे आपको काफ़ी सीख मिली होगी। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।